नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे inguinal hernia के बारे में। inguinal hernia क्या है, इसके कारण क्या हैं, इसके Symptoms क्या हैं, इसका Treatment क्या है, इसके कॉम्प्लिकेशंस क्या हैं, इसकी प्रिवेंशन कैसे कर सकते हैं। ये हर्नियाज मेल पॉपुलेशन में ज़्यादा कॉमन है और स्पेशली उन बच्चों में ज़्यादा कॉमन है जिनका प्री मैच्योर बर्थ हो जाता है। ग्रॉइन hernia का मेन कारण है कि मेल्स में टेस्टिस जो हैं वो पेट के अंदर डेवलप होती हैं और जस्ट बिफोर बर्थ ये पेट से नीचे स्क्रोटम की तरफ डिसेंड करती हैं और अगर बच्चे टाइम से पहले पैदा हो जाते हैं तो उनमें ये टेस्टिस पेट के अंदर ही रह सकती हैं। ये राइट साइड में ज़्यादा कॉमन है क्योंकि राइट साइड की टेस्टिस जो है वो लेट डिसेंड करती हैं as compare to left side. कुछ बच्चों में hernia एक ही साइड हो सकता है, किसी में राइट, किसी में लेफ्ट या किसी किसी में दोनों साइड भी हो सकता है। तो hernia को कैसे पहचानते हैं? जब बच्चा रोता है तो उस टाइम पर पेरेंट्स नोट करते हैं कि उसके ग्रॉइन एरिया में कुछ स्वेलिंग आ रही है और जैसे ही वो चुप करता है या सोता है तो स्वेलिंग कम हो जाती है और अगेन नेक्स्ट डे या जब उसे दोबारा रोता है तो अगेन ये स्वेलिंग रीअपेयर होती है। तो इससे उन्हें आइडिया लगता है कि कोई स्वेलिंग है जो आ रही है और वापस अपने आप ठीक हो रही है और ऑलमोस्ट ये डायग्नोस्टिक है hernia का, क्योंकि ज़्यादातर और बीमारियों में ऐसा नहीं देखने को मिलता। इसका इलाज क्या है? अगर hernia डायग्नोस हुआ है तो इसका सर्जरी करवाना पड़ता है। आप इनिशियल स्टेजेस में जब बहुत बच्चा छोटा है उस समय इसे ऑब्जर्व कर सकते हैं। अगर इसमें कॉम्प्लिकेशन नहीं आ रही है, ये hernia बहुत बड़ा नहीं है या बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं कर रहा है तो हम वेट कर सकते हैं जब तक कि बच्चा थोड़ा मैच्योर नहीं हो जाता, उसके बाद ये सर्जरी करवाई जा सकती है। hernia का ऑपरेशन चीरे से भी किया जा सकता है और आजकल जैसे टेक्निक्स ज़्यादा एडवांस हो गई हैं तो उसे बहुत ही बारीक दूरबीन से भी कर सकते हैं। दूरबीन से करने में ये फ़ायदा है कि कट जो है बहुत छोटा आएगा, कोई भी स्किन पर स्टिचेस नहीं आएंगे, बच्चा बहुत जल्दी रिकवर करेगा और अपनी नॉर्मल लाइफ में वापस चला जाएगा। एक बहुत कॉमन क्वेश्चन है कि क्या इस hernia में जाली डाली जाती है या नहीं। तो क्योंकि बच्चे बहुत छोटे हैं, उन्हें अभी ग्रो करना है और उनकी ग्रोथ के साथ साथ जाली ग्रो नहीं कर सकती, इसलिए छोटे बच्चों में जाली नहीं डालते। inguinal hernia में जाली तभी डालना शुरू करते हैं जब किसी की ग्रोथ पूरी हो गई हो, उसकी हाइट अब और ना बढ़नी हो, तब उन्हीं केसेस में हम जाली डालते हैं। जिनकी अभी हाइट बढ़नी है उनमें जाली अवॉइड की जाती है। तो क्या जाली ना डालने से बच्चों में hernia दोबारा हो जाएगा? वेल, बच्चों की एनाटॉमी डिफरेंट होती है as compare to adults. So बच्चों में बिना जाली डाले भी hernia का दोबारा होने का रिस्क कम रहता है। तो ऑपरेशन में करते क्या हैं हम, बेसिकली जो hernia का होल है उसे हम बंद कर देते हैं ताकि आंत या फैट उस होल से नीचे ग्रॉइन में ना जाए। ग्रॉइन hernia के कॉम्प्लिकेशंस क्या हो सकते हैं? तो अगर हम इसे टाइमली नहीं करवाते तो किसी टाइम पे ये आंत अंदर जाके फंस सकती है, क्योंकि एक होल है जिसमें से आंत अंदर जा रही है, ग्रॉइन एरिया से बाहर नज़र आ रही है और वापस अंदर चली जाती है कुछ देर के बाद। तो अगर कहीं ये वहाँ जाकर फंस गई तो ये आंत रुक सकती है, बच्चे को बहुत सारी वॉमिटिंग हो सकती है, ये आंत गल सकती है, इसमें से गंदा पानी लीक हो सकता है जो पूरे में पेट में फैलकर जानलेवा भी बन सकता है। सो hernia का treatment as soon as possible करवा लेना चाहिए। ऑपरेशन के बाद किन चीज़ों का ध्यान रखना है? बहुत छोटे बच्चों में हम बहुत सारा ध्यान तो नहीं रख सकते, लेकिन कोशिश कीजिए कि उसे क्रॉनिक खांसी ना हो, यूरिन में करने में कोई दिक्कत ना हो और क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन ना हो, इससे वो hernia दोबारा होने का रिस्क कम रहेगा। सो वी होप कि ये वीडियो देखकर आपको छोटे बच्चों में होने वाले ग्रॉइन hernia यानी inguinal hernia के बारे में अच्छा आइडिया लगा होगा और अब आप अपना एक अच्छा डिसीजन ले पाएंगे, इसे बहुत जल्दी ही रिपेयर करवा पाएंगे। सो अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो काइंडली इन्हें लाइक कीजिए, इन्हें शेयर कीजिए और हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। Wishing you a very healthy life ahead. Thank you.